Bangladesh को आखिरी ओवर में 11 रनों की जरूरत होती है, लेकिन यकीन मानिए जब तक इनिंग की आखिरी गेंद नहीं फेंकी जाती, जब तक किसी को नहीं पता चल रहा होता कि कौन सी टीम जीतेगी और कौन सी टीम हारेगी। आपको बता दूं कि बांग्लादेश की तरफ से महमदुल्लाह अनुभवी बल्लेबाज मैदान पर मौजूद थे, वहीं केशव महाराज आखिरी ओवर लेके आते हैं साउथ अफ्रीका की तरफ से। ओवर की पहली गेंद वाइड करा देते हैं और इस वाइड के साथ अब छह गेंदों पर दस रनों की जरूरत होती है। दूसरी गेंद पर महमूदुल्लाह बड़ा शॉट नहीं खेल पाते हैं, केवल एक रन ही बना पाते हैं, यानी अब पांच गेंदों पर नौ रनों की जरूरत होती है। ओवर के दूसरी गेंद पर जाकिर अली आते हैं स्ट्राइक पर, दो रन बटोरने में कामयाब रहते हैं और दो रन से काम बनने वाला नहीं था क्योंकि अब चार गेंदों पर सात रनों की जरूरत होती है। यानी अब यहां से मुकाबला हो सकता था, किधर भी जा सकता था, लेकिन ओवर की तीसरी गेंद पर जाकिर अली बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में आउट हो जाते हैं और इसी विकेट के साथ वापसी करने में कामयाब रहती है साउथ अफ्रीकन टीम, क्योंकि अब तीन गेंदों पर सात रनों की जरूरत होती है और महमूदुल्लाह होते हैं नॉन स्ट्राइकर एंड पे। ओवर की चौथी गेंद पर रिहाद हुसैन बड़ा शॉट नहीं खेल पाते और केवल एक रन ही आ पाता है और इसी एक रन के साथ मुकाबला हो चला था रोमांचक, क्योंकि दो गेंदों पर छह रनों की जरूरत, मुकाबला किधर भी जा सकता था। साउथ अफ्रीका जीत सकती थी, बांग्लादेश जीत सकती थी या टाई होकर सुपर ओवर का विकल्प भी खुला हुआ था, लेकिन अनुभवी महमूदुल्लाह ओवर की पांचवी गेंद पर हो जाते हैं आउट और इसी विकेट के साथ मुकाबला आखिरी गेंद पर, जहां जरूरत होती है छह रनों की, लेकिन केवल एक रन ही बन पाता है आखिरी गेंद पर और बेहद ही रोमांचक मुकाबला साउथ अफ्रीका चार रन से जीतने में कामयाब रहता है।